नमस्कार आप देख रहे हैं नीज़ वाल इंडिया आपके साथ पहु का जोल नरायन बहुत स्वागत है आपका अपना उत्राखंड में आज उत्राखंड के मुख्य मंत्री पुषकर सिंग धामी हरद्वार ग्रामिड के श्वहपुर शीतला खेडा पहुंचे जहां उन्होंने रूबराश पैलिस में आजादी कामरित महोसव और सुअसायता सम्हों के एक दिवस्य कारशाला में प्रतिभाग किया इस दोरान उन्होंने सुअसायता सम्हों कोरोना वरियस को सम्मानित भी किया इस दोरान सर्वशेष्ट बैंकर्स को भी प्रमान पत्र देकर सम्मानित किया गया मुखे मंत्री पुषकर सिंगधामी ने बताये कि जो महिलाएं सुअसायता सम्हों की मदद से सुअरोजगार करती है उन सभी महिलाओं को सरकार की ओर से 119 करोड का राहत पैकेश दिया गया है इस कारकर में बीजोपे के कई विधायकों नेतागर मौजूद रहे सुरजगार करती है उन सुरजगार को और मद्वद करने के लिए हमें 119 करोड रुपे का पैकेश अपनी महिलों के लिए दिया है इसने मिल राहे अपनी माता हों बहनों का बड़े वुद्दों का नोजवानों का सब्सक्रपाद मिल रहा है और हम लोगों के पीछ में जाकर संबाद कर रहे हैं हमने का है सरली करन समाधान और मिस्तारी करन ये हमने एक मंत्र के रूप में दिया है उन्होंने कहा कि श्री नगर वधान सभा में धन सिंग रावत के द्वारा बीते साड़े चार सालों में कोई विकास कारे नहीं हुआ साथी उन्होंने सरकार के श्री नगर पालिका को नगर निगम बनाने के फैसले का भी विरोध किया है कॉंगर्स प्रदेश अधियाश गणेश कोधियान ने श्री नगर में आईजित युथ सम्मेलन में प्रतिभाग किया आईजित काल्टर में गणेश कोधियान ने कई प्रतिभावान युथ को को सम्मानी भी किया जोरान गणिश गोदियान ने श्री नगर को नगर निगम बनाने की फैसले को गलत बताकर इसे राज़नितिक द्वेश्व की भावना के तहट लिया गया फैसला बताया उन्हों ने कहा कि श्री नगर पालिका अध्यक्ष कॉंग्रिस की है इसले विधायक धन्सिंग रावत द्वारा श्री नगर को नगर निगम बनवाने की कोशिश की जा रही है साथी गणेश खोदिया ले उच्चु सिक्ष्वा मंतरी धन्सिंग रावत को एक महीने में नगर निगम की चुनाब करवाने की चुनोती भी दी प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि अगर धन्सिंग रावत नगर निगम बनाकर ही च्रेन की सांस लेना चाहते हैं तो एक महीने में चुनाब कर आकर दिखाई जनता उन्हें जवाब दे देगी अध्यक्रीज कर करा है उनको प्रोचाइट किया जाए उसी के ताम रखा है हमें भी आमंत्रित किया मुझे खुशी है मैं दन्येबाद चाहता हूँ कि हम लोगों को भी आमंत्रित किया गया है और ये बहुत अच्छा कारिक्रम यहां पर हमारे युवस कांगरस के लोग कर रहा है यह हमेशा रहा है कि यूध कांगरस के कोटे से हमारे कई साथी टिकट पाए हैं कई साथी बिदाएक हुए है और ये अनवरत जारी रहेगा आज़ादी कामरित महोसफ कार्वकरम के उपलक्ष में SSB द्वारा निकाली गई रैली आज हलदवानी SSB ट्रांजिट कैम्प से दिली राजखार्ट के लिए रवाना हो गई ये रैली दो अक्टुबर को गांधी जेनिती पर दिली राजखार्ट पहुंचेगी बता दें कि साइकल रैली के दो दलों में SSB के 34 जवान प्रतिभाग कर रहे हैं ये रैली कुमाओ की सिमान्त शेतर डीडी हार्ट से शुरू हुई है और दूसरी रैली कुमाओ के चमोली ट्रेनिंग सेंटर से शुरू हुई डी आईजो SSB के मताबिक आजारी की 35 साल पूरी हुनी पर SSB ने इस कारकम कायजुन किया है जिसको पूरी भववटा के साथ मनाय जा रहा है साइकल रैली में प्रतिभाग कर रहे जवानों के मताबिक SSP के सारे जवान रैली में जोश के साथ प्रतिभाग कर रहे है तो दो अक्टूबर को दिली के राजगाट पहुँचेगी यह साइकल यात्रा यह तस्वीरें आप देख रहे हैं SSB की साइकल यात्रा हलदवानी पहुंची है और इसे 2 अक्टूबर को दली पहुंचना है आजादी का अमरित महत्सो इस डॉक्टर मला एंड़न स्विकिन थेंक यू आजादी का अमरत महत्सो हमारे स्वतनता के 75 वे वर्ष में मनाया जा रहा है पूरे देशवासी इसे बड़े हर्सोलास के साथ मना रहे हैं इसी क्रम में SSB ने एक साइकल रैली आयूजित की गई की है जो की हमारे सीमांत के शेत्र डीडी हाट से 11 वी माईनी डीडी हाट से एक साइकल रैली चली है जो की राजगाट तक जाएगी और दूसरी हमारी जो साइकल रैली है वो चमोली जिले में गौल्दम जहां पर हमारा एक ट्रेनिंग सेंटर है वहां से चली है और यह भी र हो भी कारिक्रम में इनकी ये सम्मिलित होंगी। मामली में मौके पर पहुंची पुलिस ने मामला श्रांत कराया। वहीं दोनों पक्षों के बीच हुई मार पीच की ये खटना पास ही लगे सिस्टेवी कैमरा में कैद हो गई। फिलाल पुलिस का कहना है कि मामले में किसी भी पक्ष की ओर से तहरीर नहीं आई है। अगर तहरीर आती हैं तो कारवाई की जाएगी। रूद प्रियाग में विकास खंड अगस्ते मोनी के ग्राम पंच्राइट बोरा में स्वास विभाग की भूमी पर अतिक्रमन का मामदा सामनी आया। ये ग्राम पंच्राइट के वार से दसे नहीं स्वास विभाग की भूमी पर कबजा करना शुरू कर दिया। ग्रामनों के आपत्ती जताने के बाद भी वार सदस्त अतिक्रमन करने में लगा है वह इमामने में स्वास महमेका भी पूरी तरह से चुप्पी सादे हुए है ग्राम पंचायद बोरा के वार सदसे मुली धर स्वास विभाग की भूमी पर कबजा किये हुए है और पक्का निर्मान करने में लगे हुए है पहले भी वो एक बार स्वास विभाग की भूमी पर कबजा कर चुके है जब ग्रामनों ने उनकी शिकायद जिलाप्रशासन और स्वास्विभाग सकी थी जिसके बाद अतकालीन सेउक्त मजिस्ट्रेट हिमांचु खुराना ने अतिक्रमन हटवाया और अब फिर से वार सदस्य की ओर से अतिक्रमन किया जा रहा है जिसको लेकर लगातार बवाल मच अतिक्रमन किया जा रहा है जिसको लेकर स्वास्विभाग लगातार शुकायद कर चुका है लेकिनी सोर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा इस बात को देखते वे वहां की ग्राम सवाओन है वहां के तमाम जन प्रिदिनियों निदियों ने इस मांग को ठाय था इन सब होने के बावजूत भी 2017 के बाद जब पत्रिश स्वास्थि वियुवाग को दी गयी उसके बाद भी तक 2021 आने वाला है स्वास्ति बिवाग जल्द से तर इस पर कोई भी उचित कारवाई नहीं करता है तो निशी तोर पे हम लोगों को आंदुरन के लिए बाद्य होना पड़ेगा जिसके संपमुण जिम्यदारी स्वास्ति बिवाग की होगी और तमाम उन प्रशाणिक अधिकारें की होगी जिन पूरा जुबी जतने भी विभाग उनका सारा रिखवार जो हमारे शेम साब को दे रहे हैं, वो फेल वा जा चुकी, आप हमने तो यह फेल लगाई थी हमारे दुर्गधाम की जमीन की लगाई थी, बवाई वाले हमारे इसमें ने थे, अभी लोग तो बोल रहे हैं कि हमारा होस्पेटल का पैसा जो है बवाई गों मा लगा दिया, अजया का होस्पेटल ऐसा ही थुड़ गया, उसी साथ का एनम सेंटर पर सब कालिन बन गी है, और यह कारण का कारण क्या है, मैं भी पूछ रहे हूं, यह कारण क्या है कि यहां होस्पेटल नहीं बने जबकि ची हाँ सब स्वच्फी भाग की दिखत है, बहुत ज्यादा दिखत है, अज़िसमें हम यह सासो रहे है, उस्पेटल की जगों कभर करे। नहीं बनाई, यह कहना है मिर। तो स्वास विभाग की भूमी पर अतिक्रमन किया हुआ था जिसको लेकर लगातार शुकायत की जा रही थी लेकिन उसके बावजूद भी ग्राम पंचायत का जो वौड सदस्य है वो लगातार अतिक्रमन कर रहा था देरदून में राशन मिक्रेताओं की चली आ रही हरताल धर्मपुर के बधायक विनूच उमूली और खादे विभाग के अपर आयूकत पी एस पतांगी की हस्तफशिप के बाद दस दिनों में लभांच और किराय का भुकतान करने के आसवाशन पर राशन मिक्रेताओं ने अपनी हरताल वापस ले ली वही राशन मिक्रेताओं के हरताल वापस लेने के बाद विभाग ने अब राहत की सांस ली है हरताल समाप की घोशना के बाद कल से सभी गोदामों से सरकारी खाद्यान उठारा शुरू हो जाएगा जिससे कि अब भोगताओं को भी रहत मिलेगी और उन्हें अगले महीने से सरकारी खाद्यान मिल पाएगा आपको उता दें कि काफी समय से मानदे और अपने बकाया लाभांच और किराय की मांग कर रहे राशन विकरिताओं ने अपनी मांगों पर कारवाई ना होती देख आंदुलन शुरू किया था जो आज समाप्त हुआ है इस दुरान विधायक विनोच चोमोली ने कहा कि राशन विकरिताओं की मांगे जॉयज हैं जिन पर सरकार विचार कर रहे हैं और राशन विकरिताओं की समस्याओं का समाधान भी किया जाएगा कुछ राशन विकरिताओं की कुछ जिनों से यह मांगे थी कि उनके जो पुराने विलों का बुक्तान है जो अभी विट्रण किया गया था उसा नहीं किया गया तो अभी हम लोगों ने अफिसले दिनों में कम से कम 20 प्रस चौरह करीब चूटीस करोड का वंटन अभी हमने कर विया है राशन विकरिताओं थे इनके साहत हम लोग बैठे थे और इनको अवगत करा दिया गया है और अवसेज जिनके कुछ जो बिल बचे है चार-पांच मैने के उनको हमने का है कि अगले हफ्ते 10 दिन में इनको करवा देंगे अगर राशन की दुकान खोल करके इनको राशन वित्रण करना सुनी चित्तर वागता है कि समस्यें में बड़ी जायज है और सभी दुगंदा यह रुख रहे हैं कोई प्रसंचनिय है और इनका जो भाड़ा था जो परदान मनित्री से जो राशन बच रहा है उसके भाड़ा का मसला था इनका लगबग जो सामने आठ मेने का भाड़ा रहता है उनको मिलना चीए और नहीं मिलेगा तो बहुत जोड़ा पैसा तो मिलता नहीं है कैसे करके काम करते हैं यह भी बहुत बड़ी बात अपने आपने तय हुआ हुआ है कि आगा में 10 जिन गंग अंदर यह पूरा बाड जा रहा है उससे का इसाब नहीं हो जाएगा तो कहां सी भरपाई करेंगे यह समस्या है साथ में यहां पर लोग रासन खाने आते होंगे शुबूर चेत्रों से आते होंगे यहां पर मैंने देखा महिला रासन विक्रेटा भी है यहां बैठने के वेटिंग लूमा प्रोसेस चल ला है उद्हम सिंग नगर के रुदपूर कोत्वाली पुलिस ने आई पेल मैच में सट्टा लगाते हुए एक यूवक को गिरतार कर लिया आरूपी के पास से 9 लाह रूपे चार मोबाईल और एक कार भी बरामत की गई है वहीं पकड़े गए आरूपी ने प अप्रिको कोर्ट में पेश कर जेल फेज दिया है वहां पर से एक बैकती है भूनेश कुमार कोली एक रूंपुरा के रहने वाला है इसको ठटा लगाते वे पकड़ा गया और एक अश्योबी गाड़ी भी बरामत कर ले गई है जिसमें बेटावा था और इसके सांथ जो है जो जब तलाश ले गई तो इसके सांथ अन्य सां श्री दक्षणी काली मंदिर में पूजा आरश ना की और आचारे महामंडलेश्वा स्वामी केलाश्वा अनन्द गिरी महराज से आश्वरवाद लिया इजुरान राज्टू चरणदास प्रसाद ने स्वामी केलाश्वा अनन्द गिरी महराज को भगवान श्रेकिश्व के पतीमा भेट कर विश्वक शांती की कामना भी की है काफी मस्बूत है उन्होंने कहा कि गुवायना के राज्तू चरंदास प्रसाद धार्मिक प्रवर्ति की व्यक्ति हैं मा दक्ष्ण काली वर गंगा मय्या के खुपा से वो सफलताओं के नए आयाम प्राप करेंगे आज रिपर्लिक आफ गाइना के एंबस्टर हमारे चरंद प्रसाद जी आये हैं और वहां की लोकसभा मेंबर भी हैं एंपी भी हैं तो बहुत धार्मिक हैं माभगवति काली के दर्शन करने आए और मा का अपने दर्शन किया आज राजंदरदार जी महाराज जिर्मोय आपका अशर्वाद दिया हैं सोमे हैं और अपने देश की परंपराओं को लेंदर के क्योंकि आपने देखा जो में व मेंटर आपकी देश की म divisions लॉट श्टर भगवान कुह साुम्हैं तो भगवान कुष्ण को आपने भैठ किया और मुझे लगता है कि ढासा जो गईना अपने माँ का दर्शन किया अभी आप हमारे साथ भोजन प्रसाद लेंगे उसके पषचाद जो है हम कुछ उस country को ले करके और अपने भारत को ले करके हम आपस में कुछ बात करेंगे जिससे कि देश की संस्कृति और देश का संस्कार बचा रहे हैं क्योंकि जो गैना कंट् सब्सक्राइब करने हैं तो मैं भगवति माघंगा माकालि से और महादेव से प्रार्तना करूंगा कि उस देश में सारे प्रकायर की व्रद्दी हो उस देश की यस बढ़े देश का सम्मान बढ़े और अम्बेश्टर शाहब और लोक सभा मेंबर बिचलन प्रसाद बहुत सरन हैं सव में हैं तो इनकी जो सहजता है वो भारतिय संस्कृति से ले करके वहाँ आप जाएं और सनातन संस्कृति का एक वहाँ जो ओड़ प्रोच संदेश है उस गयना कंट्री को प्राप्ट हो चमोली में कर्ण प्रियाग नगर में बंदरों के बढ़ते आतंग को देखते हुए इस्थानिय लोगों ने तैक कार्टम के अनुसार अपर बाजार रामनिला मैदान से तहसील परिसर तक जुनुस निकाल कर प्रदर्शन किया इस्थानिय लोगों के एक शिष्ट मंडल ने उप्जरादिकारी के जरिये जरादिकार को ग्यापन दिया है कहा है कि अगर एक तारीख तक बंदरों के आतंग से निजवात नहीं मिली तो इस्थानिय लोगों उगरा अंदुरन के लिए बाद्धे हो जाएंगे इस्थानिय लोगों ने तैसिल परिसर में आकरोज यताती वे कहा है कि नगरपालिका, वनविभाग और स्थानिय प्रशासन को ग्यापन देते देते ठक गए हैं लेकिन आज तक बंदरों से निज़ात नहीं मिल पाई है अगरपालिक में भी कहें बार हमने बोल जया है लेकिन कोई असर नहीं पड़ ला है और बंदरों का इतना आतंग है आज इस्तितिया ही है कि बच्चे इसको जाना मुश्किल हो गया है लोगों का घर से बाहर आना मुश्किल हो गया है और यहां तक कि इसकूल के क्लास के दिया है और पहले तारिक को समाधान नहीं होता है, दो तारिक को आम पबलीक आम नगर के नागरी को यहां आएंगे और ताला बंदी करेंगे है अधिकारियों को अंधर बंद करेंगे अगर दो पहले तारी तक हमारा समाधान नहीं होगा, दो तारीक सम्यापधने में बैठ जाएंगे, अगर किसी को हानी होगी तो प्रसासान और सासान दोवेदार होगा इसका, बंदरों ने इतना आतंग फेला रखा है, बंदरों ने बिन लंबूरों ने भी, हमको बाहर निक करना मुश्कर हो रहा, बच्चे एक हाद में गंडा ले रहे, एक हाद में बच्चों के आत पकड़ रहे, कई बच्चे इसको सब वापस घर आ रहे कारक्रम में मुख्यातिती के रूप में, हंस फाउंडेशन के प्रवंधक प्रदी प्राणा, श्रेयर बेन प्रतरिधी, सागर मनवाल और सभासद इश्वर रौथाना मौजूर रहे समीती के अध्यक श्रीना चोहान ने कहा कि कई महिलाएं ग्रामिट शेत्रों में बहतर कारे कर रही है, लेकिन उनको सम्मान नहीं मिल पाता इसलिए समीती ने आज ऐसी महिलाओं को सम्मानित करने का काम किया है, जिससे कि वो और बहतर तरीके से अपना कारे कर सके महिलाओं आज राजनितिक शेत्रों, समाजिक शेत्रों, सांसकृतिक शेत्रों, हर चेत्र में महिलाओं बर चड़कर इसलिए लेकिन उनका सम्मान नहीं किया जाता, आज हमने उन महिलाओं को जो समाज में बहुत अच्छे कारे कर रही हैं, सांसकृतिक कारे कर रही हैं, उ मैंने आज अपनी किर्टन मनली के तरब से माजवानस और किर्टन मनली की तरब से आज उन महिलाओं का सम्मान किया है। सद्गुरु जग्वासुदेव जी महराज का पतंजली आगमन हुआ। तो रामदे महराज ने शौल उड़ाकर भव्वे स्वागत यहाँ पर किया है। जग्वासुदेव जी महराज का साथी साथ उनका कहना है कि सद्गुरु जग्वासुदेव जी महराज का पतंजली आगमन बिहद शुब है। हर्दवार में भीर हर्दवार की हेवी इलेक्ट्रिकल वोकल ट्रेड उनियन की तरफ से जौइन कमिटी ज़ंट एमेचम्स और एटक के केंद्री निताओं के पुतले का देहन कर अपना वरोध प्रदर्शन किया। इंटर के सर्ज्रा रेडी, HMS के सिद्धू बैठक के महादेवन खुद दलाल नेता बताते हुए कहा कि वर्करों के इन हक इन दलाल नेताओं के तरफ से छीनने का काम लगातार किया जा रहा है। और इसे के साथ फिलाल खबरों में इतना ही आप बने रहे नियूस वर इंडिया के साथ। करेचा बाताओं की जए чаा ही आपना ही वर्क रहे रहें एकि रहें एकिए एकिएक मजञे झाइ कॉण